नमस्कार बच्चों, मैं आपका गुरु, आपका शिक्षक डॉक्टर Sanjay Sir आपका वंदन और अभिनंदन करते हैं भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन चैनल Unacademy UPSC Hindi पर। तो बच्चों, आपके लिए जो है unacademy बहुत बड़ा प्रपोजल लेकर आई है, जो आज भी अभी कंटिन्यू है, क्योंकि पिछली क्लास में भी हमने आपको सूचित किया था कि unacademy ने एक ऐसे समिट का ऑर्गेनाइजेशन किया है आपके लिए, आपके फ्यूचर के लिए, आपके ड्रीम के लिए, जिसमें आप पार्टिसिपेट होकर भारत के सबसे जितने भी बिगेस्ट पर्सनालिटीज़ हैं उनकी आइडियोलॉजी को आप जान सकते हैं, उनसे कुछ सीख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो अभी भी समय है, कल भी ये अभी कंटिन्यू है। पिछले आप 26 से स्टार्ट है, 26, 27, 28, ये तीन डेज की समिट है बच्चों, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें आप अपने जितने भी आपके भारत के जितने भी महत्वपूर्ण पर्सनालिटीज़ हैं उनसे आप जुड़ सकेंगे, उनसे सीख सकेंगे, उनकी क्लासों को अटेंड कर सकेंगे बच्चों। ठीक है, और इनसे आपको बहुत कुछ सीखने का अवसर मिलेगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग जल्द से जल्द जुड़ें। ठीक है, क्योंकि अभी टाइम है बच्चों, अभी आप भी जुड़ सकते हैं, और जितने भी आपके फ्रेंड सर्किल में हों या जितने भी आपके पास लोग हों उनको भी शेयर करिए, उनको भी जोड़ने की कोशिश करिए, क्योंकि ये निःशुल्क है, इसका कोई चार्ज नहीं है। ठीक है, इतने बड़े व्यक्तित्व को जानने का अवसर unacademy ने आपको दिया है, तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा योगदान है unacademy का एजुकेशन फील्ड में। ठीक है, उस चीज़ के लिए आपको जो है अप्रिशिएट करना चाहिए। और यहाँ पर आप देखिए बच्चों, तो आपके लिए जो है unacademy ने जितने भी टॉपर्स हैं जो unacademy से जुड़े रहे हैं पिछले टाइम में, जिन्होंने यहाँ से शिक्षा लिया है और इन्होंने एक मुकाम हासिल किया है अपने UPSC करियर में, उनको भी आपको सुनने का अवसर मिलेगा। इनसे भी आप बहुत कुछ सीख सकते हैं बच्चों, यानी किस तरीके से किस strategy पर इन्होंने प्लान करके अपने फ्यूचर को बेहतर बनाया है, वो चीज़ें आप भी सीख सकते हैं। ठीक है, तो फटाफट जो है आप लोग रजिस्टर्ड हो जाइए और अपने जितने भी फ्रेंड सर्किल में हैं उन लोगों को भी जोड़ने की कोशिश करिए। ठीक है, तो आपके लिए जो है अभी भी अवसर है, अभी भी टाइम है, अभी भी आप जुड़ सकते हैं बच्चों। तो फटाफट जो है जितने भी आपके जुड़े हुए लोग हैं, आपके संपर्क में जितने भी लोग हैं, सभी लोगों को जोड़ने की कोशिश करिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा अवसर है। दोबारा ऐसा अवसर आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा उसके बारे में नहीं कहा जा सकता जो है, लेकिन ये बहुत बड़ा अवसर है बच्चों, इसको मिस मत करिए जो है। ठीक है, और लाइक एंड शेयर करते रहिए, अपनी संख्या को इंक्रीज करिए, मैक्सिमम लोग जुड़ने की कोशिश करिए। अंकित जी, अवनीश जी, दीप शिखा, सबको हमारी तरफ से गुड इवनिंग बच्चों। ठीक है, देखो स्वयं को ही नहीं देखना है, जितने भी लोग आपसे जुड़े हैं। देखो बच्चों, unacademy आज के समय में आपके इंडिया के जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं, जिन्होंने अपने फील्ड में एक बहुत बड़ा माने एक सक्सेस दिया है, बच्चों को सफल किया है, उनको unacademy ने आपके सामने उतारा है, जो आप लोगों को पढ़ा रहे हैं। साथ साथ अनुभव के लिए, strategy को सीखने के लिए आपको जितनी भी आपकी देश की बड़ी पर्सनालिटीज़ हैं उनको भी लेकर आया है एक समिति के रूप में। तो ये बहुत बड़ा योगदान है। तो आपका ये कर्तव्य बनता है कि आप कम से कम मैक्सिमम लोगों को जोड़ने की कोशिश करिए।
देखिए, सबको हमारी तरफ से नमस्कार बच्चों, सबको हमारी तरफ से गुड इवनिंग, बहुत सारा प्यार जो है। लेकिन जो बातें मैं कह रहा हूँ उसको आप लोग फोकस करिए, क्योंकि ज़रूरी है कि आप लोग कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रजिस्टर्ड करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है पहुँच पाए यहाँ तक, ठीक है। उनको भी अवसर मिलना चाहिए कि नहीं वो लोग भी इन लोगों को सुन सकें, ठीक है भाई। जिस एग्ज़ाम की तैयारी बच्चों आप लोग कर रहे हैं, उनके पूर्व चेयरपर्सन डीपी अग्रवाल साहब, जिन्होंने बहुत बड़ा चेंज लाया है आपके पैटर्न में, आपके एग्ज़ाम के पैटर्न में, उनको सुनने और समझने का अवसर आपको मिलने वाला है। तो फटाफट जो है आप लोग लाइक एंड शेयर कर दीजिए जो है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ने की कोशिश करिए बच्चों, ठीक है। और आज की क्लास जो है वो है आपकी क्लास बच्चों जो है चोल वंश से। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे चोल वंश को। तो रजिस्टर्ड हो जाइए, इसके लिए आपको Unacademy ऐप डाउनलोड करके जो है रजिस्टर्ड होना बहुत ही सिंपल प्रोसेस है बच्चों, ठीक है। आसानी से आप कर सकते हो, आप सब जो है बहुत ही तेज तर रखो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम जो है, चलिए आगे क्लास को कंटिन्यू करते हैं। और फटाफट आप लोग लाइक एंड शेयर करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ने की कोशिश करें बच्चों। चलिए आज की क्लास आपकी है चोल वंश से, और आज की क्लास में देखिए चोल वंश बच्चों कम से कम दो से तीन क्लास होगा, क्योंकि चोल वंश में राजनीतिक इतिहास कम से कम दो क्लास लगेगी, और एक क्लास में हम यहाँ का स्थानीय प्रशासन यानी ग्राम प्रशासन पढ़ाएंगे, जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ठीक। तो आप लोग एकदम परेशान मत होइए, बहुत अच्छे से होगा आपका साउथ इंडिया का जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है उसको भी बहुत अच्छे से किया जाएगा। और फटाफट जो है आप लोग देखिए संख्या अपनी इंक्रीज करिए बच्चों, संख्या अपनी बढ़ाने की कोशिश करिए। पंकज जी, मयंक जी, फटाफट जो है आप लोग जो है अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए। Very good, Swati, Soni, Mayank, Pankaj. आज मॉर्निंग में आपकी बारह बजे प्रैक्टिस की क्लास थी, आप लोग आ नहीं पाए थे, ठीक है। चलिए तो क्लास कंटिन्यू करते हैं बच्चों। तो आज हम पढ़ेंगे चोल वंश। चोल वंश देखिए बच्चों, चोल वंश बहुत ही प्राचीन राजवंश है, और चोल वंश का उल्लेख हम दो जगह देखते हैं। देखिए जिस चोल वंश को आप पढ़ने जा रहे हैं, यह चोल वंश बच्चों लगभग आठ सौ ईस्वी के बाद आपका दिखाई देगा। आठ सौ ईस्वी के बाद ये चोल वंश जिसको आप पढ़ने जा रहे हैं, ये आठ सौ ईस्वी के बाद का इतिहास इसमें हम पढ़ेंगे। और इस चोल वंश की शुरुआत होगी किससे? विजयालय से। यानी इस चोल वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? विजयालय को माना जाता है। विजयालय क्या है बच्चों? संस्थापक है।
ठीक है, जो चोल वंश का संस्थापक है विजयालय, ठीक। लेकिन अगर आपको याद होगा तो ढाई सौ ईस्वी, ढाई सौ ईस्वी में भी एक वंश आपने सुना होगा जिसे कहते हैं संगम वंश। संगम वंश बच्चों, ये ढाई सौ ईस्वी के आसपास इस वंश का उल्लेख आता है और संगम वंश में तीन वंशों का उल्लेख आता है। एक चोल वंश, चोल वंश, दूसरा चेर वंश और तीसरा पांड्य वंश, तीसरा पांड्य वंश। ठीक है बच्चों, कहते हैं संगम वंश में, यानी जो ढाई सौ ईस्वी के आसपास आपका संगम वंश माना जाता है, ढाई सौ से तीन सौ ईस्वी से शुरू होता है। अब देखिए, कहते हैं वहां भी चोल वंश था और उस समय के चोल वंश में एक सबसे श्रेष्ठ राजा हुआ करता था करिकाल, राजा करिकाल, ठीक है, जिसने अपने समय जो है चेर वंश पांड्य वंश को क्या किया था, जीत लिया था और बेहद महत्वपूर्ण शासक माना जाता है करिकाल का। लेकिन इसके बाद जो है कोई भी ऐसा राजा या कोई भी ऐसा राजा नहीं दिखा आगे चलकर जिसकी राजनीतिक उपलब्धियां इतिहास में दर्ज हो। इसके बाद जो है चोलों का इतिहास जो है वो अंधकार युग की तरफ चला जाता है, यानी उनकी कोई राजनीतिक उपलब्धि दिखाई नहीं देती, जिसकी वजह से हम ये जान पाएं कि चोल वंश जो है तीन सौ ईस्वी के बाद किस कंडीशन में रहा, किस स्थिति में रहा। ठीक है, क्योंकि तीन सौ ईस्वी के बाद संगमकालीन जो चोल वंश था उसका उल्लेख हमें दिखाई नहीं देता, उसकी राजनीतिक स्थिति हमें स्पष्ट दिखाई नहीं देती, जिसकी वजह से कहा माना जाता है कि इसके बाद जो है एक अंधकार युग का प्रारंभ हो जाता है चोलों में। ठीक है, और उनका पुनरुद्भव कब होता है? विजयालय के नेतृत्व में आठ सौ ईस्वी के आसपास उसका पुनरुद्भव होता है दक्षिण भारत में। कहां पर उद्भव होता है बच्चों? दक्षिण भारत में उद्भव होता है। ठीक है, तो हमें इसी चोल वंश को क्या करना है, पढ़ना है, यानी विजयालय वाले चोल वंश को ही बच्चों हमें क्या करना है, पढ़ना है। ठीक, तो विजयालय चोल वंश का क्या माना जाता है, संस्थापक माना जाता है, जबकि वास्तविक संस्थापक इसका, वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक राजराज फर्स्ट को माना जाता है, राजराज प्रथम, जो इस वंश का एक श्रेष्ठ शासक माना जाता है। ठीक है, देखिए राजराज प्रथम और राजेंद्र प्रथम जो इसका बेटा है, ये दो ऐसे महत्वपूर्ण राजा हैं जिनके राजनीतिक इतिहास से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया बच्चों। तो इनके इतिहास को आप बहुत ही गंभीरता से लीजिएगा और बहुत ही आराम से पढ़ने की कोशिश करिए, क्योंकि यहां से ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए फिर देखते हैं राजधानी क्या है इनकी। चोल वंश की राजधानी क्या थी बच्चों? देखिए चोल वंश की जो प्रारंभिक राजधानी है वो तंजौर है।
चोल वंश की प्रारंभिक राजधानी तंजौर है, लेकिन बाद में राजेंद्र फर्स्ट ने राजधानी गंगई कोंड चोलपुरम को बना दिया था। गंगई कोंड चोलपुरम, गंगई कोंड चोलपुरम को राजधानी बनाया था। ठीक है, इसके बाद इनका जो मूल स्थान है, मूल स्थान उरैयूर है। मूल स्थान क्या था बच्चों? उरैयूर। देखिए उरैयूर एक जो है बंदरगाह नगर है और ये व्यापारिक नगर भी था। ठीक है, उरैयूर जो है इनका मूल स्थान था जहां ये उत्पन्न माने जाते हैं। पहला यहीं पर इन्होंने प्रशासनिक केंद्र स्थापित किया था, ये इनका मूल स्थान माना जाता है। ठीक है, अच्छा, यहाँ पर जो राजधानी की बात हो रही है, कहते हैं कि कुछ समय के लिए इन्होंने कांची को उपराजधानी बनाया था। कांची पल्लवों के अधीन थी और पल्लवों से इन्होंने जीता था और कांची को इन्होंने उपराजधानी कुछ समय के लिए बनाया था। ठीक है, यह ध्यान रखिएगा, पूछ सकता है। ठीक, अच्छा, ये पहले कुछ हम फैक्चुअल चीज़ें बच्चों आपको बता दे रहे हैं, फिर उसके बाद एक मैप के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास करते हैं, क्योंकि मैप जब तक आप नहीं देखेंगे आपको पूरा क्लियर नहीं होगा। ठीक है, चलिए, तो ये इनका मूल केंद्र है और उपराजधानी क्या थी? कांची। संस्थापक की बात होगी, जरा भाषा की बात कर लीजिए। कहते हैं कि चोल वंश में कुल कितनी भाषाओं का प्रचलन है? कुल कितनी भाषा, कुल भाषा कितनी थी? जैसे आपने पढ़ा था कि पल्लव वंश में कुल तीन भाषाओं का प्रचलन था, संस्कृत, कन्नड़ और तमिल। यहाँ पर चार भाषाओं का प्रचलन आपको दिखेगा। कितनी भाषा? चार भाषा बच्चों। उन चार भाषा में आपकी तमिल भाषा है, तमिल भाषा, तेलुगु, तेलुगु भाषा, इसके साथ साथ कन्नड़ और कन्नड़ के साथ संस्कृत, इनके स्क्रिप्ट जो है वो संस्कृत में भी पाए गए। तो ये चार भाषाओं का प्रयोग जो है चोल वंश में दिखाई देता है। बच्चों कहते हैं कि चोल वंश को हम तमिल साहित्य का क्लासिकल युग कहते हैं। तमिल साहित्य का क्लासिकल युग माना गया है। तमिल साहित्य का क्लासिकल युग यानी इसके विकास का सबसे बेहतर समय था इस समय, क्लासिकल युग कहा जाता है तमिल भाषा का। ठीक है, अब देखिए ये सब चीजें आप लोग नोट करते चलिए बच्चों, पूरी तरह से नोट करते चलिए, क्योंकि सामान्य रूप से ये बातें बार-बार क्या होती हैं, भूल जाती हैं, तो याद रखना है तो इनको पूरी तरह से क्या करिए, नोट कर लीजिए। ठीक है, अब देखिए कहते हैं कि चोलों में अगर चोल वंश का राजनीतिक इतिहास आपको समझना है और आसानी से आपको समझ में आ जाए तो इनके समय की राजनीतिक स्थिति को पूरी तरह क्या करना होगा, समझना होगा बच्चों। ठीक है, अभी तक देखिए कोई दिक्कत हो तो बताएं।
बच्चों सभी लोग अपनी संख्या को इंक्रीज करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश करिए, फटाफट जो है लाइक एंड शेयर करते रहिए आप लोग। चलिए अब देखिए, देखिए चोल वंश के बारे में अगर आपको जानना है तो पहले हम एक मैप के द्वारा इनके समय की राजनीतिक स्थिति को देख लीजिए, कौन-कौन से वंश हैं और किन से इनका संघर्ष होता रहता है। लगातार चोलों का संघर्ष किन वंशों से हुआ है उसको भी समझना है आपको। देखो बेटा यहाँ पर देखिए, ये तमिल प्रदेश जी, अगर आपसे कहा जाए कि तमिल प्रदेश किसे कहते हैं तो तमिल प्रदेश बच्चों जो है आपके कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी तक फैला हुआ था। आप इस क्षेत्र को पूरी तरह तमिल प्रदेश कह सकते हैं, ठीक है। यानी ओवरऑल इस क्षेत्र को, यानी कृष्णा के नदी के दक्षिण का जो क्षेत्र है कन्याकुमारी तक, कावेरी नदी तक जो है, ये पूरा तमिल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। अब देखिए कहते हैं कि यहाँ पर चोल वंश है और जस्ट इसके नीचे आपको पांड्य वंश था। यहाँ पर पांड्य वंश है बच्चों। यह देखिए एकदम एग्जैक्ट मैप नहीं है, एक केवल आपको लोकेशन समझाना चाहता हूं कि कौन यहाँ पर था और किससे इनकी प्रतिस्पर्धा थी। ये आपके चोल वंश हैं, ठीक है, चोल वंश थे। और ये आपके जो है पल्लव वंश हैं, पल्लव वंश है बच्चों। अब देखिए कहते हैं ये चोल जो है ये पल्लवों के ही क्या थे, सामंत थे। चोल किसके सामंत थे? पल्लव वंश के ही अधीन थे। पहले ये पल्लवों के ये सामंत हुआ करते थे। और जब पल्लव वंश समाप्त होगा, कहते हैं जब पल्लव वंश समाप्त होगा बच्चों, तो यहाँ दो वंशों का उदय होगा। देखिए यहाँ पर दो वंशों का उदय हो गया या होना शुरू हो चुका था। आप देखेंगे यहाँ पर दो वंश आपको दिखाई देंगे, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य। वेंगी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य।
कल्याणी के चालुक्य, ठीक है, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य जब पल्लव वंश का पतन होगा तो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा आप, ये देखिए ये कर्नाटक का जो क्षेत्र है, पश्चिमी कर्नाटक का, यहाँ पर जो है पश्चिमी गंग वंश है। कौन सा वंश है? पश्चिमी गंग वंश है, पश्चिमी गंग शासक थे, ठीक है बच्चों। और ये जो क्षेत्र है ये केरल है, केरल है, केरल राज्य है, जिसके राजा रवि वर्मा को हराएगा कौन? राजेंद्र प्रथम, सॉरी राजराज फर्स्ट। तो यहाँ पर दो वंश आपको दिखेंगे और ये दो वंश कौन से हैं? वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य। अब देखिए तो इस तरह से दक्षिण भारत में ये आपको राजवंश दिखाई दे रहे हैं। चोलों का जो संघर्ष होगा वो किनसे किनसे होगा? वो पल्लव से होगा, वो पांड्य से होगा, ठीक है। इनका जो लगातार संघर्ष होगा वो पल्लव वंश से होगा और पांड्य वंश से होगा, क्योंकि दक्षिण जाना है तो पांड्यों को हराना है, उत्तर में बढ़ना है तो पल्लवों को पराजित करना है, और इधर अगर राज्य विस्तार करना है तो केरल राज्य को हराना है। और यहाँ पर देखिएगा लंका भी नीचे है बच्चों, और चोल राजवंश जो है लंका की विजय भी करेगा। चोल राजा जो है वो लंका को भी जीतेंगे बच्चों, ठीक। यह ऐसा राजवंश है जो लंका को भी जीतेगा। हालाँकि इनके जिसके अधीन ये सामंत थे यानी पल्लव वंश, पल्लवों ने भी चोल वंश को परा-, सॉरी लंका की विजय किया था, तो कहीं न कहीं उसका अनुसरण जो है इनके सामंत भी करेंगे यानी चोल भी करेंगे। और चोलों ने कहीं न कहीं आप देखेंगे कि आने वाले राजेंद्र फर्स्ट द्वारा पूरी तरह से श्रीलंका को जीता गया था, जिसकी शुरुआत जो है राजराज फर्स्ट ने की थी। उत्तरी लंका की विजय जो है राजराज फर्स्ट के समय ही हो पाई थी, ठीक। तो ये जो है नक्शा है बच्चों, ठीक है, ये सिनारियो आपका क्लियर होना चाहिए कि यहाँ पर पांड्य हैं, यहाँ पर पल्लव हैं, ये चोल हैं, ये पश्चिमी गंगा है, ये केरल है, ठीक। और ऊपर जो है वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य हैं, ठीक। तो इस तरह की राजनीतिक संरचना दक्षिण भारत में तमिल प्रदेश में है। ये पूरा तमिल प्रदेश है, इसमें जो है छह से सात राजवंश हैं, ठीक। और इन्हीं के बीच का युद्ध जो है, इन्हीं के बीच की राजनीतिक कंडीशन आपको देखना है और समझना है, ठीक है बच्चों। तो चलिए हम कंटिन्यू करते हैं, सभी लोग रेडी हो जाइए फटाफट जो है। अब देखिए कि चोल वंश के विषय में जिस राजवंश को आप पढ़ने चल रहे हैं उस राजवंश को जानने का स्रोत क्या है। चोल वंश की जानकारी के स्रोत, चोल वंश की जानकारी के स्रोत। तो स्रोत कितने होते हैं? स्रोत बच्चों तीन प्रकार के होते हैं। एक आपका होता है पुरातात्विक स्रोत, आर्कियोलॉजिकल रिसोर्सेस, पुरातात्विक स्रोत होता है जिसमें आपके अभिलेख, मुद्रा, भवन, मूर्तिकला, चित्रकला ये सब आते हैं। और दूसरा आपका जो है वो साहित्यिक स्रोत है। कहीं-कहीं आप देखेंगे विदेशी साहित्य को भी इसी में रखा जाता है, लेकिन आप ये जानते रहिए कि विदेशी स्रोतों को अलग रखिए। और तीसरा है विदेशी स्रोत। विदेशी स्रोत का मतलब होता है कि जो विदेशी यात्री हिंदुस्तान आए हैं उन्होंने जो जो कुछ भी हमारे भारत के बारे में या किसी व्यक्तिगत राजवंश के बारे में जो बातें उन्होंने कही है, उनके द्वारा लिखी गई बातें भी हमारी जानकारी का क्या है, एक माध्यम है। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं कि आर्कियोलॉजिकल रिसोर्सेज में क्या-क्या आता है। जो आपकी स्क्रिप्ट है, जो अभिलेख हैं, उनको हम रखेंगे, जो मुद्राएँ हैं उनको भी रखेंगे। और आप जानते हैं कि चोल वंश में जो है बच्चों कि मुद्राएँ भी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं चोल वंश को जानने में। ठीक, क्योंकि आपको पता है कि स्वर्ण मुद्राएँ पूर्व मध्यकाल में पूरी तरह से पतन हो चुका था, समाप्त हो चुकी थी, लेकिन चोलों की स्वर्ण मुद्राएँ पाई गई हैं जिनको कासु कहा गया है। तो वह मुद्राएँ भी इनके इतिहास के निर्माण में अपना अहम योगदान देती हैं, तो उनको भी ध्यान में रखना हम। हाँ, साथ साथ जो है चोल वंश के जो अभिलेख हैं उनको भी हमें ध्यान में रखना है। तो चलिए देखते हैं बच्चों। देखिए कहा जाता है अभिलेख, पहले देख लेते हैं कौन कौन से अभिलेख इंपॉर्टेंट हैं। अभिलेख, पहला अभिलेख है तिरुवलंगाडु अभिलेख। देखिए नाम थोड़े टफ हैं, तिरुवलंगाडु, तिरुवलंगाडु अभिलेख, तिरुवलंगाडु अभिलेख बच्चों देखिए ये अभिलेख है। और एक है करंदय दानपत्र, करंदय करंदय दानपत्र। ये दोनों अभिलेख जो है ये किसके हैं? राजेंद्र फर्स्ट के हैं। ये राजेंद्र फर्स्ट के हैं बच्चों, जो बेहद योग्य राजा था चोल वंश का, राजेंद्र फर्स्ट। इसके बाद उत्तर मेरूर अभिलेख, उत्तर मेरूर अभिलेख ये बहुत ही बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट अभिलेख है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है कि ये अभिलेख जो है राजा परांतक फर्स्ट का है बच्चों। लेकिन इस अभिलेख का जो महत्व है वह इस बात के लिए है कि इसी अभिलेख में चोलों की जो ग्राम प्रशासन यानी स्थानीय प्रशासन जिसे कह सकते हैं आप, चोलों के ग्राम प्रशासन या स्थानीय प्रशासन इसे कह सकते हैं, इसका प्रमाण मिलता है। स्थानीय प्रशासन या जो ग्राम प्रशासन जो आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बेहद इंपॉर्टेंट है, वह उल्लेख हमें जो है इसी उत्तर मेरूर अभिलेख में दिखाई देता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान होना चाहिए कि किस अभिलेख में, ये आपके प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट अभिलेख है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि किस अभिलेख में इसका उल्लेख आता है। ठीक, इसके बाद कहा जाता है कि राजराज तृतीय, राजराज तृतीय का नाम आप लोगों ने सुना होगा, उसका एक अभिलेख है तिरुवेंदीपुरम, तिरुवेंदीपुरम, तिरुवेंदीपुरम अभिलेख है बच्चों। ये तिरुवेंदीपुरम अभिलेख ये आपके राजराज तृतीय का है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि क्या राजराज फर्स्ट का भी कोई है? हाँ है बच्चों, राजराज प्रथम के अभिलेख का नाम है मणिमंगलम अभिलेख, मणिमंगलम अभिलेख। देखिए मणिमंगलम अभिलेख ये आपके महान शासक राजराज फर्स्ट का है। मणिमंगलम अभिलेख ये आपके महान शासक बच्चों राजराज प्रथम का है, जो बेहद योग्य शासक था राजराज फर्स्ट। और आप जानते हैं कि चोल वंश के इतिहास में इसने अपना एक अच्छा मुकाम हासिल किया था, तो ये अभिलेख भी आप ध्यान रखिएगा। इसके अतिरिक्त एक अभिलेख है बच्चों जिसका नाम है तक्कोलम अभिलेख, आदित्य प्रथम का। उस अभिलेख का महत्व इसलिए है, कहते हैं तक्कोलम अभिलेख में ही सूर्य ग्रहण, आप जानते हैं सूर्य ग्रहण एक वैज्ञानिक क्रिया है या आप भौगोलिक क्रिया उसे कह सकते हैं। कहते हैं कि सूर्य ग्रहण का उल्लेख जो है इसी अभिलेख में आता है, जो आदित्य प्रथम का अभिलेख है, तक्कोलम अभिलेख, तक्कोलम, तक्कोलम अभिलेख ये आदित्य प्रथम, आदित्य प्रथम का है, राजा आदित्य फर्स्ट। ठीक है बच्चों, तो इतना भी नोट कर लीजिए और बाकी याद आएगा तो बताते रहेंगे। ठीक है, इस अभिलेख का महत्व इसलिए है क्योंकि इसी अभिलेख में सूर्य ग्रहण जैसी भौगोलिक क्रिया का उल्लेख किया गया है। सूर्य ग्रहण जैसी भौगोलिक क्रिया का उल्लेख आपको यहाँ पर दिखाई देता है तक्कोलम अभिलेख में। ठीक है, तो सभी लोग नोट कर लिए हैं, आगे बढ़ें। अब देखिए, अब हम मुद्रा के बारे में बात करेंगे, तो मुद्राओं के बारे में बात कर लेते हैं बच्चों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये अभिलेख आपको याद होने चाहिए। देखिए आपका जैसे हमने कहा कि तिरुवनंतपुरम अभिलेख है, ये मान लीजिए इंपॉर्टेंट नहीं, आप उसको मिस कर सकते हैं, ठीक है। मणिमंगलम अभिलेख ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको भी मिस कर सकते हैं। लेकिन तिरुवलंगाडु अभिलेख जो पहला अभिलेख है ये बेहद इंपॉर्टेंट है। इसमें चोलों की उत्पत्ति के बारे में बताया गया है। चोल शब्द पहली बार इसी अभिलेख में आया है और चोल उत्पत्ति इसी अभिलेख में बताया गया। एक ये अभिलेख आप याद रखिए और एक बच्चों ये याद रखिए कहाँ गया, उत्तर मेरूर, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये दो अभिलेख आपके दिमाग में होने चाहिए, ये दोनों बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़े, अब देखिए चलिए मुद्रा के बारे में बात करते हैं। चोल मुद्रा बच्चों, मुद्रा भी आपका पुरातात्विक स्रोत है। मुद्रा किसे कहते हैं बच्चों? मुद्रा वह वस्तु होती है जिसके द्वारा विनिमय प्रक्रिया को क्या किया जाता है, संपन्न किया जाता है। तो चोलों की मुद्रा का नाम क्या है? तो इसका नाम है बच्चों काश। चोलों की मुद्रा को क्या कहते हैं? काश कहते हैं, ठीक। चोलों की मुद्रा को काश कहा गया है, लेकिन कहा जाता है यह काश शब्द जो है ये स्वर्ण मुद्रा के लिए आया है। किसके लिए आया है? स्वर्ण मुद्रा के लिए आया है। तो इसका मतलब कि स्वर्ण मुद्राओं का प्रचलन था, लेकिन यह भी ध्यान रखिए कि रजत मुद्रा के प्रमाण भी मिले हैं, ठीक है। कनारा क्षेत्र से रजत मुद्रा के प्रमाण मिले हैं। अब देखिए बच्चों, कहते हैं कि जो मुद्रा भांड मिला है, मुद्रा भांड का मतलब होता है जहां पर बड़ी मात्रा में मुद्राओं का ढेर पाया जाए उसे मुद्रा भांड कहा जाता है। तो चोलों का मुद्रा भांड पाया गया है धौलेश्वर में। कहाँ मिला है? धौलेश्वर। धौलेश्वर आपके तमिलनाडु में पड़ता है। यहाँ से चोलों का मुद्रा भांड मिला है जिसमें स्वर्ण मुद्राएं पाई गई हैं। और कनारा क्षेत्र में जो एक स्थान है वहां से बच्चों जो है आपको रजत मुद्राएं पाई गई हैं। कहते हैं जो मुद्राएं हैं इनकी, यहाँ से जो मुद्रा पाई गई है, ठीक है, इन मुद्राओं पर जो प्रतीक बने हैं, जो प्रतीक बने हैं बच्चों, वो तीन प्रतीक इनकी मुद्राओं पर दिखाई देते हैं। एक बाघ, दूसरा धनुष, तीसरा मछली। तीसरा मछली, ये जानते रहिए बच्चों। अब देखिए कहते हैं कि बाघ जो है ये चोल वंश का प्रतीक है और धनुष जो है ये चेरों का प्रतीक है, मछली जो है ये पांड्यों का प्रतीक है। ये पूछा गया क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। ये चेर वंश का प्रतीक है, ये चोल वंश का प्रतीक है, लेकिन चोल की मुद्राओं पर ये तीनों प्रतीक पाए गए हैं, एक साथ पाए गए हैं। तो ये या हो सकता है कि इन्होंने जीता हो इन लोगों को, इस वजह से हो सकता है। अच्छा, दूसरी चीज बच्चों आप देखिए, कहते हैं कि चोल मुद्रा पर राजराज प्रथम जो यहाँ का योग्य राजा है, आ, हाँ राजराज फर्स्ट एक योग्य राजा था। राजराज फर्स्ट की मुद्रा पर, इसकी मुद्रा पर बच्चों इसकी जो उपाधि है वो पाई गई है। और इसकी उपाधि जैसे आप लोग जानते हैं इसकी बड़ी फेमस उपाधि है अरिमोली बर्मन, लेकिन अरिमोली बर्मन नहीं, इसकी उपाधि जो मुद्रा पर पाई गई है वो है मुरलीधर। और प्रश्न ध्यान रखिएगा बच्चों, प्रश्न वही बनते हैं जो एकदम अपोजिट चीज़ें हो। जैसे आप जानते हैं कि चोल वंश जो है शैव धर्मावलंबी है, ये शैव धर्मावलंबी शासक थे, इन्होंने शैव धर्म को शरण दिया था अपने राज्य दरबार में, ठीक। लेकिन जो मुरलीधर है ये भगवान विष्णु के लिए आता है या कृष्ण के लिए आता है, ठीक। तो शैव धर्मावलंबी, अब देखिए कमीशन अगर क्वेश्चन बना दे कि किसकी मुद्राओं पर मुरलीधर का चित्रांकन है, ठीक, तो आपके दिमाग में भी ये नहीं जाएगा कि यह माने चोलों के साथ हो सकता है, क्योंकि आपको ये पता है कि चोल मूल रूप से क्या है, शैव धर्मावलंबी है। तो आपके दिमाग में ये बात नहीं जाएगी। वो कमीशन यही चाहता है कि आप गलती करें, कमीशन यही सोचकर आपसे क्वेश्चन को पुटअप करेगा, तो ये आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। तो हम मुद्राओं की जहाँ तक बात है बच्चों, वजन की जहाँ तक बात है, तो वजन और गुणवत्ता की बात है तो गुणवत्ता बहुत अच्छी नहीं पाई गई है, क्योंकि आपको पता है कि इस समय पूर्व मध्यकाल की जो अर्थव्यवस्था है वो बेहद कमज़ोर थी, ठीक है, और बहुत कम मात्रा में जो है स्वर्ण मुद्राएं पाई गई हैं, ठीक है। बच्चों वीडियो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, बफरिंग की कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है? मयंक वर्मा, रेशमा जी, बच्चों आप लोग कम से कम एक बार लाइक एंड शेयर तो कर लीजिए, लाइक एंड शेयर कर लीजिए एक बार जो है फटाफट। आपकी संख्या बेहद कम है, कम से कम पचास के अबव होनी चाहिए, आपकी संख्या बहुत कम है अभी। चलिए अब देखिए, ये तो हुई मुद्रा की बात। अब हम बात करते हैं साहित्य की। देखिए अभी हमने एक स्रोत की बात किया बच्चों, अगला स्रोत आपका क्या है, लिटरेचर, साहित्य, ठीक है, क्योंकि चोल वंश के बहुत सारे ऐसे साहित्य हैं जो महत्वपूर्ण हैं और उन साहित्यों के द्वारा भी हमें चोलों के इतिहास को जानने का अवसर मिलता है, ठीक। और ये पूछे भी गए हैं, बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन आया है, ठीक है। देखिए इसमें जो सबसे पहला साहित्य है वो है आपके जय गुंदार का कलिंगुत्त परड़ी, ठीक। देखिए नाम थोड़े से अटपटे हैं, इसको याद करना पड़ेगा बच्चों। देखिए हमने भी बड़ी मेहनत के बाद जो है इसको तैयार किया है, तो आपको भी उतनी मेहनत करनी पड़ेगी, मैं भी हमसे ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि हमने तो कई बार पढ़ा है, पढ़ाया है, ठीक है, एक लंबे समय से इसको देख रहा हूँ, तो मुझे केवल सरसरी नज़र देखना होता है, चीज़ें रिमाइंड हो जाती हैं। लेकिन आपको एक हार्ड वर्क करना होगा, क्योंकि दक्षिण भारत में जो टर्मोलॉजी है, जो शब्दावली है, वो थोड़ा टिपिकल है, ठीक है। तो चलिए देखें, हम साहित्य की जैसे बात कर रहे थे कि कौन-कौन से लिटरेचर जो है वो इम्पोर्टेंट है, ठीक। तो पहला लिटरेचर आता है जयगोंदार, यानी जो साहित्य है, कौन-कौन से साहित्य हैं चोल वंश के। तो यहाँ पर एक साइड हम लेखक लिखेंगे, लेखक है बच्चों जयगोंदार, इनकी किताब का नाम है कलिंगत्तुपर्णी। अब देखिए नाम थोड़ा सा अटपटा है, कलिंगत्तुपर्णी, कलिंगत्तुपर्णी, बच्चों सही से लिखिएगा, कलिंगत्तुपर्णी, ठीक है, ठीक लिखा हुआ है। अगला है सेक्किलार, सेक्किलार, सेक्किलार की किताब का नाम है बच्चों पेरिय पुराणम। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है पेरी पुराणम। ये सेक्किलार एक महान लेखक माना जाता है चोल वंश का, इसके नाम को मत भूलिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा गया है, ठीक है। अगले हैं बुद्धमित्र, बुद्धमित्र बच्चों, बुद्धमित्र की किताब का नाम है वीरेशोलियम। बुद्धमित्र की किताब का नाम है वीरेशोलियम, ठीक। तो ये तीन साहित्य हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। देखिए वैसे तो महावंश जो सिंहली ग्रंथ माना जाता है बौद्ध ग्रंथ का, उससे भी हमें इनके लंका विजय की जानकारी मिलती है, ठीक। तो उसको भी आप यहाँ ले सकते हैं, महावंश जो बौद्ध साहित्य है उससे भी माने लंका विजय की जानकारी हमको प्राप्त होती है कि यहाँ के लोगों ने लंका विजय जीता था, ठीक है, चोल वंश के। तो ये तीन साहित्य हैं जो आपके लिए पर्याप्त हैं बच्चों, ठीक। तो इन तीनों के नाम आपको याद होने चाहिए। और जहां तक विदेशी यात्री की बात है, विदेशी यात्री, तो विदेशी यात्री चोल वंश में कौन आया था? विदेशी यात्री आया था चावजी कुआ। कौन आया था बच्चों? चावजी कुआ। ये चोल वंश में आया था चावजी कुआ, ये चीनी यात्री है। और देखिए कहा जाता है कि यह चीन या जब यहाँ आया था तो इसने जो है चोल वंश की न्याय व्यवस्था के बारे में बात करता है। यह अपने यहाँ जो है चीन में जो है विदेश मंत्रालय के अधीन था, वहाँ के विदेशी मामलों को देखता था। और चावजी कुआ जब आता है तो यह चोल वंश की न्याय व्यवस्था का विवरण देता है, यहाँ के न्याय व्यवस्था की तारीफ करता है, ठीक। इसने किताब लिखा था जिसका नाम है चूफान चीन। इसकी जो किताब है, इसकी जो बुक है बच्चों, जैसे वेनशांग की भी है, इसकी किताब का नाम है चू फान चून, चू फान चून, इसकी ये किताब है, इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और नोट सही से करिएगा, जैसे फाह्यान की किताब है फुओ की, जैसे व्हीली ने जीवनी लिखा है सियू की, वेनशांग की, ठीक। तो ये सब पूछे जाते हैं, अक्सर पूछे गए हैं, तो आप भी इसको नोट करिएगा, ठीक, ये इंपॉर्टेंट है। ये हो गई आपके स्रोत, ठीक, कि यानी अभी तक हमने डिस्कस कर दिया कि कौन-कौन से स्रोत हैं जिनके द्वारा हम चोल वंश के विषय में जान सकते हैं बच्चों, ठीक। तो पुरातात्विक स्रोत की चर्चा भी हमने किया, साहित्य लिटरेचर की चर्चा भी हो गई, और आपके विदेशी विवरण यानी विदेशी यात्रियों में कौन सा विदेशी यात्री है जो चोलों के बारे में जानकारी देता है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं राजनैतिक इतिहास, जिसकी शुरुआत होती है किससे? विजयालय से। चोल वंश का राजनैतिक इतिहास, चोल वंश का राजनैतिक इतिहास, ठीक है। तो इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? विजयालय से। विजयालय इसे संस्थापक माना जाता है बच्चों। ये चोल वंश का क्या था? संस्थापक था, ठीक। और ये सामंत किसका था? ये सामंत था किसका? पल्लवों का। सामंत किसका था बच्चों? पल्लव वंश का। ये क्या था? सामंत था, पल्लव वंश का सामंत था, ठीक। इसकी जो उपाधि है वो क्या है? इसकी जो उपाधि क्या थी बच्चों? नरकेशरी। सॉरी, नरकेशरी इसकी उपाधि नहीं है, आ, मैं भी अभी थोड़ा सा, ठीक है। देखिए, कहते हैं विजयालय जब सत्ता में आया तो विजयालय के सामने सबसे बड़ी समस्या कौन थी? एक तरफ जो है पल्लव है और दूसरी तरफ जो है कौन है? पांड्य है, ठीक। तो ऐसा कहा जाता है, देखिए माना जाता है, जबकि चीजें स्पष्ट नहीं है बच्चों, ठीक। ऐसा माना जाता है कि इसने क्या किया था? पांड्य और पल्लव वंश को क्या किया? पराजित किया, ठीक है। इसके बारे में कहा जाता है कि इसने पांड्य वंश और पल्लव वंश को क्या करता है? पराजित करता है। और पांड्य वंश से इसने तोंड मंडलम जो मूल केंद्र है उसको क्या किया था? छीन लिया था। और वहां पर ये जो है एक दुर्गा, सॉरी माफ करिएगा, तंजौर को छीना था, ठीक। तोंडमंडल में, तोंडमंडल तो पल्लव वंश में है। यह जो है यहाँ पर तंजौर को छीन लेता है, किससे? पांड्यों से छीनता है तंजौर को। और तंजौर में किससे अधीन था? तंजौर किसके अधीन था बच्चों? पांड्य वंश के अधीन था। इनसे छीनता है और तंजौर में ही यह एक दुर्गा का मंदिर बनाया था। दुर्गा माँ का मंदिर इसने स्थापित किया था, ठीक। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, चोल मूल रूप से क्या है? शैव धर्मावलंबी है। ये मूल रूप से शैव धर्मावलंबी है। अब देखिए, लेकिन ये कहा जाता है, ये संस्थापक तो माना जाता है बच्चों, लेकिन ये अभी पूरी तरह से पल्लवों से स्वतंत्र नहीं हुआ था। क्योंकि इसलिए क्योंकि विजयालय का जो बेटा है जिसका नाम है आदित्य प्रथम, कहा जाता है कि आदित्य प्रथम जो इसका बेटा था, ठीक, वह कहीं न कहीं पल्लव वंश की तरफ से युद्ध लड़ा है। जैसे जब राजा पल्लव, उस समय पल्लव राजा कौन थे? अपराजित वर्मन। किसके समय? इसके बेटे आदित्य वर्मन, आदित्य फर्स्ट के समय बच्चों। देखिए आदित्य फर्स्ट के बारे में देखिए, इसकी उपलब्धियां महत्वपूर्ण हैं। यह माना जाता है कि यह भी अभी पल्लवों के अधीन था, पल्लवों का सामंत था। इसका प्रमाण क्या है? इसका प्रमाण है बच्चों कि आदित्य प्रथम ने पल्लव राजा, इनके समय पल्लव राजा कौन था? अपराजित वर्मन। इनके समय पल्लव राजा अपराजित वर्मन था। इनके समय पल्लव राजा कौन था? अपराजित वर्मन, जिसमें आदित्य प्रथम जो है अपराजित वर्मन की तरफ से, यानी अगर आदित्य प्रथम इनकी सहायता कर रहा है तो इसका मतलब ये सामंत है, क्योंकि इसने सैनिक सेवा दिया था। अपराजित वर्मन की तरफ से किससे युद्ध लड़ा? पांड्य वंश से युद्ध लड़ा। किससे लड़ा बच्चों? पांड्य वंश से युद्ध लड़ता है, जिसके आधार पर यह कहा जाता है कि यह जो है पल्लवों, सॉरी, पल्लवों का क्या था? सामंत था। और जो युद्ध लड़ा गया, इस युद्ध का नाम है श्री श्री पुराम्बियम का युद्ध। कौन सा युद्ध? श्री पुराम्बियम का युद्ध। श्री पुराम्बियम का युद्ध, श्री पुराम्बियम का युद्ध। लेकिन कहा जाता है कि अपराजित वर्मन बेहद दुर्भाग्यपूर्ण था। इस युद्ध में वह पांड्यों को पराजित तो कर देता है, लेकिन बहुत जल्द जो है आदित्य फर्स्ट जो इसका सामंत था, अपराजित वर्मन को पराजित करके तोंडमंडलम पर क्या कर लेता है? अधिकार कर लेता है। तोंडमंडलम पर अधिकार कर लेता है, ठीक। और तोंडमंडलम जो है ये पल्लवों का मूल केंद्र है। ये किसका केंद्र था? पल्लवों का केंद्र था बच्चों। यहां पर आदित्य फर्स्ट कब्जा कर लेता है, ठीक। यानी अब यहां से धीरे धीरे चोलों की जो स्थिति है वो क्या होने लगी? मजबूत होने लगी, ठीक। अच्छा, कहा जाता है तोंडमंडलम पर अधिकार करने के कारण ही आदित्य प्रथम की जो उपाधि है, जो टाइटल है, इसकी एक उपाधि है बच्चों कोदंडराम।
कोदंड राम, ये कोदंड राम जो उपाधि है वो इसी तोंडमंडलम को प्राप्त करने या जीतने के बदले में रखा था, ठीक है। यानी जो पल्लवों से इसने तोंडमंडलम को जब जीता तो उस उपलक्ष्य में इसने अपनी उपाधि में उपाधि या अपना नामकरण जो किया वह कोदंड राम है, ठीक। बल्कि इसके बाद इसके अतिरिक्त भी कुछ उपाधियां इसकी हैं, जैसे राजकेशरी, इसको हम राजकेशरी भी कहते हैं। इसके बाद हम इसे हम राजकेशरी वर्मन भी कहते हैं। इसकी एक अन्य उपाधि है जिसे कहते हैं राजकेशरी वर्मन। तो ये तीन उपाधियां जो है आदित्य प्रथम की हैं। किसकी हैं? आदित्य प्रथम के बच्चों हैं। तो आदित्य प्रथम ने कहीं न कहीं पल्लवों की कमजोरी का फायदा उठाया और उन्हें पराजित करके पल्लवों के मूल केंद्र तोंडमंडलम पर क्या कर लिया, कब्जा कर लिया, ठीक। अब जो आगे शासक आने वाला है जिसका नाम है परांतक प्रथम, कहा जाता है कि पल्लवों की शक्ति को एक मजबूत स्थिति में लाने का योगदान परांतक प्रथम का है बच्चों। और परांतक प्रथम की उपाधियां बेहद महत्वपूर्ण हैं, वो भारतीय माने आपके कमीशन के द्वारा कई बार पूछी गई हैं। तो यहाँ पर परांतक प्रथम बहुत महत्वपूर्ण सॉरी राजा है जिसको आपको ध्यान रखना है, क्योंकि परांतक प्रथम, राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, ये तीन जो प्रथम हैं ये ज़्यादा आपके माने कमीशन के द्वारा ज़्यादा पसंद किए जाते हैं, ज़्यादा बार बार पूछे जाते हैं। तो आप भी इनको पसंद करिए और याद रखने की कोशिश करिए, ठीक है। चलिए तो हम देखते हैं परांतक फर्स्ट। देखिए बच्चों, कहते हैं कि चोल वंश में, पहले तो हम आपको बता दें कि चोल वंश में एक चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ पर राजाओं की उपाधियां, टाइटल बहुत पूछे गए हैं, ठीक है। और कुछ युद्ध भी इंपॉर्टेंट होंगे, और जो जो युद्ध इंपॉर्टेंट होंगे हम उसको जरूर जो है आपको बताने की कोशिश करेंगे, फोकस भी करेंगे कि नहीं आपको इसे ध्यान में रखना है, ठीक। हाँ, लेकिन टाइटल, जैसे यहाँ पर उपाधियां तो बहुत आती हैं, आपको लगेगा कि नहीं बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन क्या किया जाए, उपाधियां पूछी जाती हैं तो उपाधियां बताना भी क्या है, जरूरी है, ठीक है। चलिए, इनकी उपाधि क्या है? इनकी उपाधि है बच्चों मधुरांतक। इनको हम क्या कहते हैं? मधुरांतक कहते हैं। इनको हम मदुरै कोंड कहते हैं, मदुरै कोंड। देखिए ऐसा क्यों कहा गया है? ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि इन्होंने मदुरा को क्या किया था? जीता था, ठीक। मदुरा को क्या किया था? जीता था। देखिए जो राजनीतिक उपलब्धियां होंगी जिस तरह से, उस तरह से इनके नामों में क्या होगा, परिवर्तन दिखाई देगा। तो इनकी जो टाइटल है, जो उपाधियां हैं, वो कहीं न कहीं इनके ना उपलब्धियों से, राजनीतिक उपलब्धियों से क्या है, जुड़ी हुई है, ठीक है। अगला जो है वीरवत्सल, इनको हम वीरवत्सल भी कहते हैं, इनको हम वीर चोल भी कहते हैं, वीर चोल भी कहते हैं बच्चों। एक और है जिसका इसको देवेंद्र चक्रवर्ती इस तरह से कुछ नाम दिया गया है, वो ध्यान में नहीं आ रहा है, तो चलिए अभी बात कर लेते हैं, धीरे धीरे आ जाएगा तो बात करेंगे, बता देंगे, ठीक है। आइए, इनके समय जो सबसे बेहतर उपलब्धि इनकी रही, कहा जाता है कि इन्होंने बेल्लूर युद्ध लड़ा था। किससे लड़ा था बच्चों? पांड्यों से लड़ा था। आप देखिए इनके समय का सबसे जो महत्वपूर्ण संघर्ष है वो है बेल्लूर संघर्ष, बेल्लूर युद्ध। जैसे आप जानते हैं बेल्लूर उत्तर भारत में कर आपके बंगाल में है और कानपुर में बेलूर है। तो इन्होंने बेल्लूर युद्ध लड़ा। किससे लड़ा था बेल्लूर युद्ध? बेल्लूर युद्ध इन्होंने लड़ा किससे? पांड्यवंश से। कहते हैं कि जब पांड्य वंश से इनका यह युद्ध छिड़ा था बच्चों, तो पांड्य वंश की मदद किया था किसने? श्रीलंका ने। पांड्य वंश की मदद किसने किया? श्रीलंका, यानी जिसको सिंहल देश कहा जाता है, ठीक। तो पांड्यों और श्रीलंका यानी दो क्षेत्र, देखिए दो लोग जुड़ के पराजित किए थे किसको? बेल्लूर, सॉरी, किसको पराजित करने का प्रयास किए? परांतक प्रथम को। लेकिन यहां पर परांतक प्रथम ने इन दोनों सामूहिक गुटों को क्या किया? पराजित कर दिया। सामूहिक गुट को यानी दोनों को एक साथ क्या करता है? पराजित कर देता है। अब आप सोचिए कि वह कार्य कर रहा था, ठीक है बच्चों, वीडियो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है? चलिए देखते हैं, ठीक है, आगे देखिए। देखिए तो यहाँ पर ये जो है सामूहिक रूप से पराजित कर देता है दोनों को। और इसके अतिरिक्त जो है कहा जाता है कि परांतक प्रथम ने अपने कार्यकाल में राष्ट्रकूट वंश को भी पराजित किया। राष्ट्रकूट वंश को भी पराजित करता है। राष्ट्रकूट अभी तक जिंदा थे, राष्ट्रकूट वंश को भी पराजित करता है। ये राष्ट्रकूट वंश को भी पराजित किया।
यह मूल रूप से शैव धर्मावलंबी शासक था, ठीक। कहा जाता है कि चिदम्बरम के शिव मंदिर में पूरी तरह से सोना भरवा दिया था, ठीक। परम शैव भक्त था और शैव भक्त होने के कारण जो है, जो शिव मंदिर है, उस शिव मंदिर को जो है पूरी तरह से सोने से भर दिया था। जो चिदम्बरम, चिदम्बरम तमिलनाडु का एक स्थान है, वो आज भी है, आप लोग जानते होंगे, भूगोल में पढ़े होंगे। वहाँ पर एक मंदिर है, शिव मंदिर, जिसको सोने से भर दिया था किसने। इसका मतलब है कि इनके समय जो स्वर्ण मुद्राएं थी वो थी और कहीं भी अर्थव्यवस्था कमजोर इनके समय नहीं रही होगी। दूसरी बात ये कहा जाता है कि परांतक प्रथम के दरबार में ही एक भाष्यकार थे जिनका नाम था वेंकट माधव। देखिए, वेंकट माधव का नाम बच्चों इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वेंकट माधव ने ऋग्वेद पर भाष्य लिखा था। वेंकट माधव जो इनके दरबार में रहा करता था, वेंकट माधव जो है बच्चों, इन्होंने ऋग्वेद पर, ऋग्वेद पर भाष्य लिखा है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। ऋग्वेद पर इन्होंने भाष्य लिखा है, ठीक। और साथ साथ कहा जाता है कि परांतक प्रथम अपने कार्यकाल में दो यज्ञ का संपादन किया था, जिसका नाम है तुलामार यज्ञ और होम गर्भ यज्ञ, ठीक है। इन्होंने दो यज्ञ किया था, दो यज्ञ इन्होंने संपादित किया था, जिसकी वजह से बड़ी चर्चा में रहे। हेममार यज्ञ, हेममार यज्ञ किया था इन्होंने, और तुला गर्भ यज्ञ, तुला गर्भ यज्ञ, ये दो यज्ञों का संपादन जो है, और दोनों यज्ञ ये पूछे जा सकते हैं बच्चों कि हेममार यज्ञ और तुला गर्भ यज्ञ, दो यज्ञों का संपादन परांतक प्रथम के समय में ही किया गया था, ठीक है। इतनी जानकारी आपके परांतक के विषय में क्या है, पर्याप्त है। परांतक द्वितीय जो इनके, सॉरी, परांतक प्रथम के बाद जो है फिर से एक बार चोल राजवंश कमजोर अवस्था में चला जाता है, यानी अवसान दिखाई देता है, अंधकार युग जैसा दिखाई देता है, कोई मजबूत राजनेता, राजनीतिक शक्ति दिखाई नहीं देती। ऐसा क्यों हुआ? कहा जाता है कि परांतक प्रथम के बाद पुनः जो है चोल वंश एक बार अंधकार में चला गया, ठीक, कोई मजबूत राजवंश या कोई मजबूत राजनीतिक अवस्था दिखाई नहीं देती। ऐसा इसलिए हुआ था, ऐसा इसलिए हुआ था बच्चों, कहा जाता है कि परांतक प्रथम बेहद योग्य शासक था, लेकिन कभी-कभी योग्य शासक भी पराजित होता है। तो पराजित ये कैसे हुआ? कहा जाता है कि नौ सौ उनचास, ये युद्ध इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करिएगा। नौ सौ उनचास में एक युद्ध हुआ था जिसका नाम है तक्कोलम का युद्ध। कौन सा युद्ध बच्चों? तक्कोलम का युद्ध। यह युद्ध जो है किसके किसके बीच हुआ था? चोल वंश के बीच हुआ और राष्ट्रकूट वंश के बीच हुआ था, ठीक है। चोल वंश के बीच और राष्ट्रकूट वंश के बीच।
इस समय राष्ट्रकूट वंश का राजा हुआ करता था कृष्ण प्रथम। राष्ट्रकूट वंश में राजा कौन था? सॉरी, कृष्ण तृतीय, कृष्ण तृतीय राजा था। और चोल वंश में राजा था परांतक प्रथम, परांतक फर्स्ट, ये चोल वंश का राजा था, ठीक है। इन दोनों के बीच युद्ध होता है जिसमें विजय किसकी होती है? कृष्ण तृतीय की होती है। ये पूरी तरह से विजयी रहा और कहा जाता है कि चोल वंश का पूरी तरह से क्या कर देता है? नष्ट कर देता है, ठीक। जिसकी वजह से चोल वंश एक बार पुनः जो है अवसान की स्थिति में आ जाता है। इनकी राजनीतिक कंडीशन क्या हो जाती है? खराब हो जाती है, ठीक। और आने वाले जो राजा थे वो योग्य उत्तराधिकारी न होने की वजह से इनका जो इतिहास है वह फिर से अंधकार युग की तरफ चला जाता है, ठीक। लेकिन पुनः जो है एक योग्य राजा आया जिसका नाम है परांतक द्वितीय। कहा जाता है परांतक द्वितीय के बारे में कहा जाता है कि इनका जो कार्यकाल है बच्चों वो शांति के सामान्य शांति का काल कहा जाता है। इनकी उपाधि थी सुंदर कोंड, ठीक है, इनको सुंदर कोंड की उपाधि इन्होंने धारण किया था। और परांतक द्वितीय भी पूरी तरह से शैव धर्मावलंबी शासक था, शैव धर्मावलंबी शासक था, ठीक। इसके पुत्र थे, सॉरी इसका पुत्र था, आ, इसका एक पुत्र था बच्चों, आ, उसका नाम है, हाँ चलिए अभी नहीं ध्यान आ रहा है, जिसकी हत्या हो गई थी, ठीक है। और हत्या होने के कारण ही कहीं न कहीं एक राजनीतिक अव्यवस्था भी उत्पन्न हुई थी इनके समय में, ठीक है। तो परांतक द्वितीय इनकी कोई उस तरह से राजनीतिक उपलब्धि नहीं है जिसके बारे में हम चर्चा करें। हाँ, एक चीज बताने लायक है बच्चों, वो ये है, कहा जाता है कि परांतक द्वितीय की पत्नी का नाम था लिबनान देवी, जो परांतक द्वितीय के मरने के बाद सती हो गई थी, ठीक है। इनकी पत्नी जो है वो सती हो गई थी, ठीक। और राजनीतिक उपलब्धियों के बारे में अगर देखा जाए तो परांतक द्वितीय ने लंका पर विजय किया था, ठीक। यानी जो कार्यक्रम इनके परांतक फर्स्ट ने किया था उसी को इन्होंने क्या किया, आगे बढ़ाया और लंका पर इन्होंने दोबारा क्या किया, आक्रमण किया और जीता। ये मूल रूप से शैव धर्म का उपासक था। इसके बाद जो है राजा बनता है उत्तम चोल, ठीक है। उत्तम चोल राजा बना। उत्तम चोल का कोई राजनीतिक योगदान उस तरह से नहीं है, ठीक है। हाँ, इतना जरूर है उत्तम चोल के बारे में एक प्रश्न बन सकता है, और वो प्रश्न ये बन सकता है बच्चों कि उत्तम चोल के बारे में प्रश्न बनेगा कि चोलों के प्राचीनतम स्वर्ण या रजत सिक्के किसके पाए गए, यानी जो चोल वंश में स्वर्ण सिक्का या रजत सिक्का पाया गया है वह है किसका, ठीक। यानी अभी तक पुरातात्विक रिसर्च में, अध्ययन में जो चोल कॉइन्स मिले हैं वह किस राजा के मिले हैं, तो उत्तम चोल के मिले हैं, यह ध्यान रखिएगा। ये प्रश्न पूछ सकता है क्योंकि अन्य राजाओं के अभी तक हमें माने मुद्राएँ नहीं पाई गई हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो उत्तम चोल की मुद्राएँ पाई गई हैं जिसके बारे में पूछा जा सकता है। अब देखिए, कहा जाता है उत्तम चोल का छोटा भाई था कौन? अरिमोली वर्मन। अरिमोली वर्मन जिसे राजराज फर्स्ट कहा जाता है। तो ये एक ऐसा राजा है अरिमोली वर्मन, यानी राजराज प्रथम बच्चों और राजेंद्र प्रथम, ये दोनों राजाओं के योगदान को हम विस्तार से पढ़ेंगे और इसके संदर्भ में बच्चों हम कल इनकी क्लास लेंगे, राजराज फर्स्ट और राजराज सॉरी इन राजेंद्र प्रथम, ठीक है। इन दोनों के बारे में कल डिटेल से देखा जाएगा और ये दोनों आपकी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हैं, ठीक है बच्चों। तो आज की क्लास में हम चोल वंश को यहाँ तक देखने की कोशिश की, चूँकि अगला जो आपका है, अगला जो टॉपिक है बच्चों वो इम्पोर्टेंट है, राजराज फर्स्ट और राजेंद्र प्रथम, ठीक है। इन दोनों को डिटेल से हम पढ़ेंगे, लेकिन अभी आपकी क्लास एंड नहीं हुई है। जैसा कि हमने आपको पिछली क्लासों में बताया है कि मॉडर्न हिस्ट्री की हमारी क्लास जो है बच्चों वो कंटिन्यू है पंद्रह जून से, ठीक है, और अभी भी उसमें सब्सक्रिप्शन चालू है। आप अगर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ठीक है। तो सब्सक्रिप्शन लेना है, ये रेफरल कोड हमारा है एस के वाई लाइव, इसका यूज करना है, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो कैसे आपको लेना है, सब्सक्रिप्शन कैसे ले सकते हैं, उसके लिए आपको अपने ऐप में मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना होगा, जहां पर आपको Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। इस ऐप के द्वारा आपको live classes, test series, doubt clearing session, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। यानी जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे आपका डाउट क्लियर किया जाएगा, ठीक है, और साथ साथ आपकी टेस्ट सीरीज भी होगी। इसके लिए आपको करना है Unacademy लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना है। लर्निंग ऐप डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल करना है बच्चों, ठीक है। इंस्टॉल करने के साथ आपको अगला जो प्रोसेस है Unacademy प्लस का चुनाव करना है। Unacademy प्लस में आपको अपने सेक्शन का यानी जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसका चुनाव करना है, UPSC CSE। फिर आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे जाना है, ठीक। गेट सब्सक्रिप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पर आपके सारे कोर्सेज ओपन होके आ जाते हैं, one year, two year, six month, ठीक है। तो वन ईयर का जो फी है वो है फोर्टी फोर थाउजेंड और sixty four thousand two year का। और अगर आप हमारे रेफरल कोड का यूज करते हैं एस के वाई लाइव, तो आपकी टेन परसेंट फी क्या हो जाएगी, माफ़ हो जाएगी, आपकी टेन परसेंट फीस माफ़ हो जाएगी बच्चों। तो ये एक अवसर है आपका जुड़ने का हमसे। और आपको पता है कि इस समय Unacademy पर बहुत सारी अच्छी सुविधाएं हैं और ऑनलाइन में आप अगर देखें तो इंडिया का इस समय टॉप मोस्ट एजुकेशन चैनल है ये। और अगर आपको लाभ लेना है तो आप ले सकते हैं। मिनिमम फीस है बच्चों, इतनी कम फीस किसी भी ऑनलाइन चैनल पे आपको नहीं मिलेगी। और एक कमिटमेंट के साथ बेटर एजुकेटर आपको यहाँ उपलब्ध हैं। और जैसे आप सब्सक्रिप्शन लेंगे, जितने भी आपके टॉप मोस्ट इंडिया के सर एजुकेटर्स हैं उनसे आप जुड़ सकेंगे, क्योंकि प्लस चैनल पे सभी को पढ़ने का अवसर आपको मिलता है, ठीक है। तो ये हमारा जो है एस के वाई, ये हमारा कोड है, रेफरल कोड, इसको भूलिएगा मत, ठीक है। एस के वाई लाइव हमारा रेफरल कोड है बच्चों, इसको यूज करिए, जल्द से जल्द आप जुड़िए, ठीक है। चलिए थैंक यू आज के लिए जो है। और कल हम फिर जो है कंटिन्यू करेंगे इसी टॉपिक को, चोल वंश को, ठीक है। तो चोल वंश को कल आगे कंटिन्यू किया जाएगा। अभी दो तीन दिन चलेगा ये टॉपिक, आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और ये सही समय भी है जुड़ने का बच्चों, और घर बैठे आप एजुकेशन अपना कंप्लीट करिए, तैयारी करिए। इस लॉकडाउन में एक बहुत अच्छा अवसर है आपके पास जो है, ठीक है। चलिए थैंक यू। हाँ, रही बच्चों बात संडे की क्लास जो है, और संडे की क्लास के बारे में जो है, मोबाइल संडे की क्लास के बारे में आपको बताना है। तो आज आपकी संख्या तो बहुत कम थी, इसलिए कल की क्लास नहीं रखा हूँ, ठीक है। और कल बारह बजे क्लास नहीं होगी, लेकिन हाँ इवनिंग की ये मॉर्निंग इवनिंग की क्लास रहेगी सात बजे जो है, ये क्लास आपकी कंटिन्यू चलेगी, ठीक है। कल बारह बजे क्लास नहीं है, हाँ जब क्लास होगी आपको सूचना दी जाएगी, ठीक है। थैंक यू सबको हमारी तरफ से।